प्रभास एक बहुत ही आकर्शक भार्टीय फिल्म के 38 वर्षिय नौजवान अभिनिता है। उन्होंने अपने अभिने के बल पर बहुत सारे पुरसकार प्राप्त किये है। बहुत टेलगू फिल्मों के साथ ही बॉलिवुड फिल्मों में भी काफी सराहनिय काम किये है। प्रभास अपनी 2015 की फिल्म बाहुबली, The Beginning से वर्तमान में काफी चर्चा में है क्योंकि हाल ही में उनकी इस फिल्म का सिक्कवल आया है जिसका नाम है बाहुबली 2। ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर कमाई के मामले में सारे रिकॉर्ड तोड़ने के कदार पर है। बाहुब प्रभास के द्वारा निर्देशित किया गया था। जिसमें उन्होंने गुंडों के द्वारा शोशित की हुए एक शर्नार्थी की भूमिका निभाई थी। ये फिल्म बहुत ही सफल रही थी। 54 केंडरों पर ये फिल्म 100 दिनों तक बड़े शान से चलती रही थी। हर तरह उनके अभिने की अनूठी शेली की सराहना जिसमें उन्होंने शिवा केशव के किरदार को निभाया। 2007 में योगी फिल्म में उनके पात्र का नाम ईश्वर प्रसाद था। ये फिल्म एक्शन और ड्रामा का मिलाजुला रूप था। फिर 2008 में एक्शन और कॉमेडी से भरपूर उनकी फिल्म आही बुझ फिर इसी वर्ष उनकी एक और फिल्म आही जिसका नाम एक निरंजन था जिसमें उनके पात्र का नाम छोटू था। 2010 में आही उनकी फिल्म का नाम डालींग था जोकी एक रोमेंटिक कॉमेडी फिल्म थी। इस फिल्म में उनके किरदार का नाम प्रभास था। फिर 2011 में ए वारा निर्देशित एक एक्षन फिल्म थी, जिसमें उन्होंने रिशी नाम की किरदार को निभाया था, और इसमें देनिकेना रेडी ने एक छोटे सी कैमियों के लिए अपनी आवाज दी थी. फिर उनकी 2014 में फिल्म आई मिर्ची, जिसमें उनकी हिरोईन अनुषका शक्ती थी. ये फिल्म सुपहेट रही इस फिल्म की दर्शकों ने बहुत प्रशन सा की. इस फिल्म के लिए उन्हें आवार्ड भी प्राप्त हुए. उसके बाद 2014 में प्रभु देवा की हिंदी फिल् सिर्फ एक आईटम गाने में दिखे थे. अब तक प्रभास को सभी उनके टेलगू फिल्म में किये गए कामों से ही जानते थे. लेकिन जबसे उनकी फिल्म 2015 में बहुबली आई है, जिसमें उन्होंने महेंद्र बहुबली के किरदार को निभाया है तब से हर तरफ उनके द दुनिया भर में चालू किया गया है. ये फिल्म टीन भाशा में तेलगू, तम्मिल और हिंदी में जारी हुई है. इस फिल्म ने भी बॉक्स ओफिस पर सफलता के नए कृतिमान को गरने के कगार पर अपनी पहुँच बना ली है.